StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों बुलेट ट्रेन को लेकर भारत में काफी चर्चा हुई है और कोशिश ये थी कि 2022 तक भारत में बुलेट ट्रेन दौड़ जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया, बहुत सारे डिलेज देखने को मिले। खैर, यहां पर फाइनली जो है बुलेट ट्रेन का जो डील है वो भारत करने जा रहा है। देखिए, करीब 6 बुलेट ट्रेन सबसे पहले भारत मंगाएगा Japan से। ये आप देख सकते हो खबर, deal to procure first 6 bullet train from Japan to be concluded by month end. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे और साथ ही साथ इस समय क्या प्रोग्रेस चल रहा है, मतलब बुलेट ट्रेन का जो पूरा कॉरिडोर बनाया जा रहा है उसमें कितना प्रोग्रेस हो चुका है। स्पेशली आपको याद होगा काफी कंट्रोवर्सीज देखने को मिली थी कि महाराष्ट्र में पहले जो पिछली वाली सरकार थी उनके द्वारा काफी डिले किया जा रहा था, ऐसा ऑपोजिशन का कहना था। तो क्या अब वापस से चीजें स्टार्ट हो चुकी हैं, बुलेट ट्रेन का जो पूरा प्रोजेक्ट है कब तक कंप्लीट कर दिया जाएगा और साथ ही साथ ये वाला जो बुलेट ट्रेन हम Japan से मंगा रहे हैं इसकी खास बात क्या है, हम Japan से ही क्यों मंगा रहे हैं, काफी कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा जो जीएस फाउंडेशन का बैच है वो आप ज्वाइन कर सकते हैं by using the code ANKITLIVE, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में सभी के लिंक दिए हुए हैं। देखिए यहां पर जो हमारा बैच है दोस्तों, इसमें कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको सिंगल बैच में मिल जाता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। देखिए, खबर ये आई है, जो रिपोर्ट सामने आया उसमें बताया गया है कि भारत सबसे पहले Japan से इस मंथ के एंड तक जो डील है बुलेट ट्रेन को लेकर, और ध्यान रखिएगा जो बुलेट ट्रेन की हम बात कर रहे हैं इसका नाम है शिंकानसेन और इसका जो लेटेस्ट मॉडल है E5 सीरीज का वो भारत प्रोक्योर करने जा रहा है। इनफैक्ट आपको पता ही होगा जो पूरा बुलेट ट्रेन का जिम्मेदारी है, जो प्रोजेक्ट है वो भारत के अंदर National High Speed Rail Corporation Limited के तहत बनाया जा रहा है। इनकी जिम्मेदारी दी गई है कि इसको बुलेट ट्रेन बनाया जाए और बताया यह जा रहा है कि जो पूरा कॉन्ट्रैक्ट है, जितना प्रोक्योरमेंट हो गया ट्रेन का, ऑपरेटिंग सिस्टम का, वो सारी चीजें भी लगभग 15 अगस्त तक कंप्लीट कर दी जाएंगी। देखो, आपको अगर याद हो जब बुलेट ट्रेन को लेकर डील हुआ था तो भारत ने तय किया था कि हम करीब 18 के आसपास जो बुलेट ट्रेन है वो Japan से खरीदने वाले हैं। लेकिन अभी जो लेटेस्ट खबर है कि स्टार्टिंग में भारत 6 बुलेट ट्रेन को खरीदेगा और इसकी कॉस्टिंग क्या आ सकती है। देखो, इसका कॉस्ट डायरेक्टली अभी बताया नहीं गया था, लेकिन इसके पहले जब 18 बुलेट ट्रेन की बात हुई थी तो उसका कॉस्ट करीब 7000 करोड़ के आसपास था। मतलब अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो मेरे ख्याल से आई थिंक शायद 390 करोड़ या 400 करोड़ के आसपास आना चाहिए। तो 400 करोड़ के आसपास आप कह सकते हो एक बुलेट ट्रेन की कॉस्ट लगभग होने वाली है जो भारत Japan से खरीदने वाला है। अब अगर हम बात करें तो कब से ये स्टार्ट होने वाला है। देखो, वैसे तो 2022 में ऐसा बोला गया था कि बुलेट ट्रेन को भारत में दौड़ाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन अब यहाँ पर जो नया डेडलाइन है बताया जा रहा है कि जून जुलाई 2026 तक जो पहला ट्रेन का ऑपरेशन है, बुलेट ट्रेन का ऑपरेशन है, वो आपका स्टार्ट किया जा सकता है। स्पेशली आप देख सकते हो जब हम पहले बुलेट ट्रेन की बात कर रहे हैं भारत में, तो ये आपका वर्क करेगा अहमदाबाद और मुंबई के बीच में। अगेन मैप में आप ये देख पाओगे जो सबसे बड़ा सेक्शन है वो एक्चुअली गुजरात वाला ही है। यहाँ से अहमदाबाद से अगर आप देखोगे तो अलग-अलग स्टेशंस हैं और फाइनली जो मुंबई के अंदर बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स है वहां पर इसका एंड स्टेशन बनाया जा रहा है। तो अहमदाबाद से मुंबई को जो है इसे जोड़ा जाएगा और ये पहला होने वाला है। और अगर ये सक्सेस हो गया तो मोस्ट प्रॉब्ली इसी तरह के जो कॉरिडोर्स हैं वो भारत के अन्य हिस्से में भी बनाए जा सकते हैं, वो भी मैं आपको आगे इसके बारे में बताऊंगा। खैर अगर हम इसके कॉस्ट की बात करें ओवरऑल, तो इसका पूरा प्रोजेक्ट का कॉस्ट लगभग 1.25 लाख करोड़ के आसपास आ रहा है। और ये डिस्टेंस ध्यान रखिएगा, ये करीब 508 किलोमीटर का ये पूरा डिस्टेंस होने वाला है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में। और इसके लिए भारत ने क्या किया था, क्योंकि ये बहुत ही महंगा प्रोजेक्ट है, तो भारत ने Japan के साथ डील किया था। Japan की ये जो एजेंसी है Japan इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी, उनके साथ डील किया है। और इसका लगभग 80% से ज्यादा जो अमाउंट है वो भारत लोन के तौर पर लेगा Japan से। और ये करीब बताया जा रहा है 88,000 करोड़, मतलब ये जो कंपनी है Japan इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी, उससे 88,000 करोड़ भारत लेने वाला है। और ये ऑलमोस्ट फ्री आप कह सकते हो। फ्री इसलिए मैं कह रहा हूं कि क्योंकि इसका इंटरेस्ट रेट अगर आप देखोगे ना, इट इज जस्ट 0.1%, मतलब कुछ भी नहीं है एक तरह से आप कह सकते हो। या आप कह लीजिए भारत और, और Japan के बीच में जो फ्रेंडशिप है वो कहीं ना कहीं यहां पर दर्शाती है। और एक और चीज है, ऐसा नहीं है कि भारत अगर ये ले रहा है तो Japan ही सब कुछ कर रहा है। Japan के लिए भी ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल करना काफ़ी ज़रूरी था, क्योंकि अगर आप पहले देखिए तो Japan ने काफ़ी कोशिश किया था कि उनका जो शिंकानसेन ट्रेन है वो आपका यूएस के अंदर लाया जाए, लेकिन वो उतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया, वो डील नहीं हो पाई। तो Japan चाहता था, अभी Japan का अगर आप बुलेट ट्रेन देखोगे तो वो सिर्फ ताइवान के अंदर चल रहा है, मतलब कि Japan के बाहर किसी देश में अगर हम देखें तो ताइवान में इसको इंप्लीमेंट किया गया है। और भारत उसके बाद पहला देश होने वाला है जहां पर Japan के जो बुलेट ट्रेन है वो आपके चलाए जाएंगे। और ये जो 88,000 करोड़ भारत ले रहा है इसको करीब 50 से 60 साल में चुकाया जाएगा और, और 15 साल के बाद जो इसका पेमेंट है वो धीरे धीरे हम स्टार्ट करेंगे उसको देना, ठीक है। अब हम आते हैं कि इसका प्रोग्रेस कैसा हो रहा है भारत में। देखो बताया जा रहा है कि एक महीने पहले तक, जनवरी 2024 तक अगर आप देखोगे, इस पूरे प्रोजेक्ट का लगभग 40% जो है वो आपका कंप्लीट हो गया है। और इसमें से भी ज्यादातर प्रोग्रेस आपको गुजरात वाले सेक्शन में देखने को मिलेगा, 48% के आसपास, मतलब 50% गुजरात का जो पूरा प्रोजेक्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। और महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो वहां पर सिर्फ 22.5% ही कंप्लीट हो पाया है। हाँ, यहां पर एक चीज है कि देखो महाराष्ट्र में रिसेंट टाइम्स में काफी तेजी से प्रोग्रेस हुआ है, क्योंकि यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से यह आरोप लगाया जा रहा था कि इसके पहले जो सरकार थी महाराष्ट्र में वो यहां पर प्रोजेक्ट को कंप्लीट शायद उतना तेजी से नहीं कर रही थी। जो आ, आ, आपको याद होगा महाविकास आघाड़ी की जो पूरी सरकार थी, तो वो हटने के बाद जो अभी वापस से अभी बीजेपी और बाकी सरकार आई है, तो अब उनका कहना है कि हमने निर्देश दे दिया है सभी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को महाराष्ट्र के अंदर कि जो भी लैंड वगैरह है उसको जल्द से जल्द हैंडओवर किया जाए और वहां पर जो फिजिकल infrastructure जो भी बनाना है उसको अब स्टार्ट किया जाए। तो अब चीज़ें धीरे धीरे स्टार्ट हो रही हैं। अब इसमें से भी मैं आपको इंटरेस्टिंग चीज़ बताता हूं कि अभी तक बताया जा रहा है कि 100 किलोमीटर से ज़्यादा जो वायडक्ट है, वायडक्ट में बेसिकली होता है जो एलिवेटेड वाला कॉरिडोर हो गया। अगेन यहां पर आप देख सकते हो ये आपको पियर्स देखने को मिलेगा जो इसके नीचे पिलर्स लगे हुए हैं, राइट। और जो ऊपर वाला पार्ट है ना जिसपे ट्रेन दौड़ेगी उसको वायडक्ट कहते हैं, जो ब्रिज होता है बेसिकली ऊपर वाला पार्ट, ठीक है। तो करीब 250 किलोमीटर जो पियर है वो आपका लगाया जा चुका है और 100 किलोमीटर जो वायडक्ट है वो भी कंप्लीट किया जा चुका है। ये पिछले साल ही इंफॉर्म किया गया था रेलवे मिनिस्टर के द्वारा। और साथ ही साथ यहां पर सिक्स रिवर ब्रिजेस जो हैं वो भी आपके बिल्ड किए जा चुके हैं। गुजरात पोर्शन में अगर आप देखोगे तो टोटल 20 ब्रिज आने वाले हैं और इसमें से सेवन जो है वो आपके ऑलरेडी कंस्ट्रक्ट कर दिया गया है, ऐसा अभी लेटेस्ट अपडेट बताया गया है। अब इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूं। बेसिकली मैंने आपको बताया कि ये जो पूरा बुलेट ट्रेन का सर्विस है वो अहमदाबाद से मुंबई तक चलेगा। अब अगर हम बात करें जो ट्रेन हम खरीद रहे हैं तो क्या वो जो ट्रेन है वो हर एक स्टॉप पर रुकते हुए जाएगी? यहाँ पर आपको अलग अलग स्टॉप दिख रहा होगा, आनंद हो गया, वडोदरा हो गया, भरूच हो गया, सूरत हो गया। तो क्या बुलेट ट्रेन हर एक स्टॉप पर रुकती जाएगी? क्योंकि जो मेन मकसद है वो यही है ना कि जल्द से जल्द कम से कम टाइम में यात्री को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जाए। तो देखो इसके लिए दो टाइप की सर्विस स्टार्ट की जाएगी। एक होगा only limited number of stations वाला और दूसरा होगा ऑल स्टॉप वाला। मतलब अगर मान लो हम बात करें कि लिमिटेड स्टेशंस की, तो जो इंपॉर्टेंट स्टेशंस हैं, मान लो अहमदाबाद हो गया, फिर यहाँ पर सूरत हो गया, वडोदरा हो गया, तो ये जो कुछ इंपॉर्टेंट स्टेशंस हैं वहाँ पर ही एक दो तीन ही स्टेशंस पर रुकेगी और ये जो पूरी जर्नी है बुलेट ट्रेन की वो लगभग दो घंटे में कंप्लीट कर लिया जाएगा। और एक और बुलेट ट्रेन की सर्विस होगी जो वो हर एक स्टेशन पर रुकते हुए जाएगी, तो उसका जो टोटल टाइमिंग होगा वो होगा two two hours forty five minutes, ठीक है। तो ये दो तरह का सर्विस यहां पर बताया जा रहा है बुलेट ट्रेन का देने की कोशिश हो रही है। अब हम आते हैं कि यहां पर जो शिंकानसेन ट्रेन है वो भारत क्यों खरीद रहा है, मतलब Japan की ऐसी क्या खास बात है इस वाले ट्रेन में जो हम खरीद रहे हैं। देखो सबसे इंपॉर्टेंट है इसकी स्पीड और एफिशिएंसी। यहां पर आपको ये समझना है कि इसकी स्पीड तो वैसे 340 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से आसपास होने वाली है, लेकिन भारत में बताया जा रहा है कि 320 किलोमीटर के आसपास जो है इसको दौड़ाया जाएगा। वो भी देखना होगा, हो सकता है स्टार्टिंग में इसका 250 किलोमीटर पर आवर के आसपास स्पीड हो, धीरे धीरे करके इसको बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। फिर दूसरा है इसका एरोडायनेमिक डिजाइन। ये जो ट्रेन का एरोडायनेमिक डिजाइन है, इसकी वजह से जो एयर रेसिस्टेंस है वो सबसे कम होगा even at the high speed, जिसकी वजह से ट्रेन की स्टेबिलिटी अच्छी होती है। और स्पेशली ये वाला जो ई फाइव वाला सीरीज है इसमें इस चीज़ को इंश्योर किया गया है। फिर इसके अलावा इसके अंदर सेफ्टी सिस्टम देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो दुनिया में जो सबसे सेफेस्ट बुलेट ट्रेन बताया जाता है वो आपका जापानीज वाला ही है, आ, क्योंकि कई जगह एक्सीडेंट्स वगैरह देखने को मिले हैं, लेकिन Japan का जो बुलेट ट्रेन की अगर हम बात करें शायद ही कभी उसका एक्सीडेंट हुआ होगा जिसमें लोगों की मृत्यु हुई हो। तो स्पेशली यहाँ पर भारत के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यहाँ पर ऑटोमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम हो गया, डिरेलमेंट मैकेनिज्म हो गया। अक्सर आप सुनते होंगे भारत में जो नॉर्मल ट्रेन है वही डिरेल हो जाती हैं, तो बुलेट ट्रेन अगर इतने तेज स्पीड से चलेगी तो उसके डिरेलमेंट के कई चांसेस हो सकते हैं। तो वो वाला मैकेनिज्म लगाया गया है एंटी डिरेलमेंट वाला, कि वो डिरेल ना हो। फिर इसके अलावा कंफर्ट और एमिनिटीज़ का काफ़ी अच्छा खासा ख्याल रखा गया है और स्पेशली ये वाला जो ई फाइव सीरीज़ है इसमें कई सारे कंफर्ट्स दिए गए हैं ताकि आपको लग्जरी वाला जो एक्सपीरियंस है वो महसूस होगा। खैर, भारत और Japan के बीच में जो डील हुआ था इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये समझना है, एक तो हम ट्रेन का प्रोक्योरमेंट कर रहे हैं, शिंकानसेन जो ट्रेन है ई फाइव सीरीज वाला, तो अभी के लिए तो छः कर रहे हैं, लेकिन आगे चलकर अगर सक्सेसफुल हो गया तो टोटल 18 बुलेट ट्रेन हम खरीदेंगे। और मे भी हो सकता है कि इसको फर्दर एक्सपेंड कर दिया जाए, जैसे मुंबई और पुणे वाला पूरा ब्रांच हो गया, वहां से इसको कनेक्ट किया जा सकता है। फिर चेन्नई और बेंगलुरु की अगर हम बात करें तो उसको कनेक्ट किया जा सकता है। और आगे चल के maybe you never know, Delhi से आगरा और फिर आगरा लखनऊ ये पूरा होते हुए वाराणसी होते हुए कलकत्ता तक भी इसको एक्सपेंड किया जाए। तो अलग अलग हाई स्पीड कॉरिडोर जो है वो मे भी हो सकता है इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। फिर इसके अलावा एक और जो इंपॉर्टेंट चीज है इस डील के अंदर वो है technology transfer. देखो, अगर हम सिंपली ट्रेनों को खरीदें और हमारे पास टेक्नोलॉजी ना है तो वो कहीं ना कहीं एक लॉस होगा भारत के लिए। लेकिन एक Japan के साथ जो हमने ये डील किया है उसमें ये होगा कि Japan हमें technology transfer भी कर रहा है, आगे चलकर हमारे पास नॉलेज होगी कि बुलेट ट्रेन को कैसे बनाया जा सकता है, उसमें टेक्नोलॉजी क्या लगी है, तो इसकी वजह से हमारे जो इंजीनियर्स हैं वो एम्पावर्ड होंगे और मे भी हो सकता है कि मे मे made in India bullet train आगे चलकर आपको देखने को मिले। फिर इसके अलावा मेंटेनेंस सपोर्ट वगैरह भी पूरी तरह से Japan प्रोवाइड करेगा। और इसके साथ साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है वो है आपका ट्रेनिंग प्रोग्राम। क्या है कि जब ये बुलेट ट्रेन का पूरा सब कुछ स्टार्ट होगा, Japan हैंडओवर करेगा भारत को, उसके पहले पहले हजार के आसपास जो इंडियन इंजीनियर्स हैं उनको ट्रेन किया जाएगा। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि शिंकानसेन जो ट्रेन है Japan में, अगर आप उसका डिले देखोगे तो कोई भी डिले नहीं है। हर रोज बताया जाता है कि एवरेज में डिले मैक्सिमम 20 से 30 सेकंड होता है। अब देखो 20 से 30 सेकंड तो कोई डिले हुआ नहीं है एक तरह से, लेकिन स्टिल उसको वहां पर लोग काउंट करते हैं क्योंकि इतना ज्यादा पंक्चुअलिटी पर फोकस किया जाता है। लेकिन ये पॉसिबल कैसे हो पाता है? देखो इंडियन इंजीनियर्स ने इसके बारे में पढ़ा, समझा उनको ये समझ में आया कि देखो टेक्नोलॉजी तो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती ही है, लेकिन इसके साथ साथ जो Japan का कल्चर है, जापानीज कल्चर है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब कि उनका जो काम के प्रति लगन होना और जिस तरह से बिहेव करना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और कहीं ना कहीं भारत भी यही कुछ कोशिश कर रहा है कि ये जो high speed rail system Bharat में जब आएगा तो उसी कल्चर को हम भी इंकलकेट कर पाएंगे और इसको टाइमली रख पाएंगे। तो देखते हैं आगे इसको लेकर क्या होता है, बट I hope कि जो लेटेस्ट अपडेट आया था यहाँ पर बुलेट ट्रेन को लेकर वो आपको समझ में आया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो वंदे भारत एक्सप्रेस, देखो अगेन ये एक बहुत ही बड़ा मॉडल बनते जा रहा है भारत के अंदर और सरकार जितने भी ज़्यादातर ट्रेन है उसको अब वहां पर वंदे भारत एक्सप्रेस को लाने की कोशिश कर रही है। तो ये जो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन है वो भारत के कौन से शहर में मैन्युफैक्चर किया जाता है? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।